ओम स्रीगणई शेयर नमा दोस्तों ओम गणपती समधानी यूटूब चैनल में आपका हर दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले 19 अगस्त गुरुवार आज के कन्या रासी के देनिक रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान देना होगा और साथ ही इनका बिजनेश और मिवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्मून द्यानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोट्फिकेशन की बेल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्मून वीडियो पहुँच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते कैसा रहेगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके विफसाए और केरियर के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है आज आप अपनी दिनचरिया को विवस्तित करने में सफल रहेंगे आपका मन पिरसनता और उत्सा से भरा रहेगा आज आफिस में आपके कारियों की भी तारिफ होगी इससे आपका मन अती पिरसन रहेगा और आपके कारिये सफलता पूरवक पूरे हो जाएंगे आज आर्तिक लाब होने के कारण आपका तनाव दूर होगा आपके पुराने रुखे हुए कारिये पूरे होंगे दोस्तों गिरे नक्षत्रों के मताबिक सफलता आज आपके कदम चूमेगी साम के समय तक कोई रुका हुआ काम बनने की उम्मीद है आप किसी पुराने बंद पड़े कारुबार को दोबारा सुरू करने का विचार विमर्स कर सकते हैं दोस्तों आपके लिए क्या नेगेटिव रहेगा आज नकारात्मकता और नकारात्मक विचारों से आपको दूर रहना होगा अपनी नकारात्मक सोच से बचें इससे आपका मनोबल कम हो सकता है इसलिए आपने विचारों में सकारात मक्ता बनाये रखें और पिता की सियत को लेकर भी आज आप चिंतित हो सकते हैं दोस्तों आपका व्यापार कैसा रहेगा आज रुकावा धन प्राप्त होने के योग बन रहे हैं लेकिन इसके लिए आपको लगातार प्रियासरत रहना पड़ेगा कारोबार में आज सफलता के योग रहेंगे आर्तिक नजरिये से भी आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा लकडी का कारोबार करने वाले व्यापारियों की बिक्री में इजाफा होगा व्यापारियों की बिक्री बढ़ेगी जिससे मुनाफा भी होगा युवाव और विद्यार्तियों के लिए यह दिन सामान्य रहेगा दोस्तों आपका घर परिवार कैसा रहेगा अपने पिता की बातों का आप सम्मान करें आपकी राय एहम है सभी पक्षों पर सोच विचार कर ही अपनी बात रखें घर परिवार में एववायतों के रिष्टे की बात हो सकती है घर में को मांगली कारेक्रम की योजनाभी बन सकती है मादा दोारा कुछ सुक राप्ट हो सकता है घर परिवार में खुशिया रहेंगी और पती पतनी में कोई मीठी नोग जोग भी हो सकती है इससे आपके प्रेम संबंद और मजबूत हो जाएंगे बुजूर्गों और बच्चों के स्वास्त का दियान रख के हैं आपकी लव लाइफ कैसे रहेगी दोस्तो प्रेमी प्रेमिकाओं के लिए ये दिन काफी सायम बरतने के हैं नहीं तो समाज में ऐसे रिष्टों से बदनामी हो जाएगी धामपते जीवन सफल रहेगा और धामपते जीवन में काफी खुशिया भी रहेगी दोस्तो आपका स्वास्त के सरेगा दोस्तो इस दोरन हाई बिलड प्रेसर या हाई बीपी की समस्या हो सकती है ये समस्या मोसम जनिज भी हो सकती है अपने स्वास्त का ध्यान रखें नियमित योग करें व्यायम करें और स्वास्त रहें दोस्तो आज आप ये विशेश उपाई अवश्य करें सवा मीटर लाल कपटा लेकर उसमें एक मुखी नारियल रखकर उसे विश्णु भगवान की मंदिर में अरपित कर दें और इसके साथ इकच्चे नारियल का प्रसाद बाटें और साथ में 108 बार इस मंतर का जाप करें ओ ओम नमो भगवते वासु देवाई ओम नमो भगवते वासु देवाई दोस्तो इस पिरकार उपाय करने से भगवान स्री हरी विश्णु जी अवस्से प्रसन होंगे और आपकी हर्मन उकामना पूरी होगी दोस्तो आपको भगवान विश्णु जी का असिरवात प्राप्त तो कमेंट में जे विश्मोव से लिकें धन्यवाद दूस्तों आपका दिन सुब और मंगल में हूँ